नमस्कार दोस्तों तो कोविड से भी बुरा हो सकता है, ये याद रखिएगा 50 परसेंट तक क्रैश हो सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। कोविड तो कुछ नहीं था, इसके आगे अगर ये खबरें सच साबित होंगी तो प्लीज़ मार्केट से दूर रहने का टाइम आ चुका होगा, ये याद रखिएगा। क्यों कह रहा हूँ मैं? रीजंस है, दो बड़ी खबरें निकल के आ रही हैं, वो खबरें जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना मार्केट में बने रहना मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए, ये याद रखिएगा। इस टाइम पे आपको बहुत केयरफुल रहना है। देखिए मार्केट इंडिया के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर वर्ल्ड्स में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, दुनिया में सारी जगह प्रॉब्लम वर्ल्ड में क्रिएट हो जाएगी, तो इंडिया के लिए भी तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी ना। देखिए ईरान क्या कर रहा है, सीरिया में वेपन्स सप्लाई कर रहा है ताकि सीरिया के साइड से अटैक करवा सके। अब सीरिया की साइड से अटैक शुरू हो गया तो इसराइल की तरफ कौन है? यूएस आपको पता है, और ईरान किसके बलबूते कूद रहा है आप ये याद रखिएगा, रशिया और चाइना। चाइना बहुत कुत्ती चीज़ है, ये याद रखिएगा। चाइना हर गेम में, इस गेम में सबसे बड़ा प्लेयर चाइना है, इनको उकसाने वाला चाइना, ये याद रखिएगा। तो यूएस ने फियर क्या किया है कि ईरान डायरेक्ट एंगेजमेंट कर सकता है। अब ईरान करा तो यूएस घुसेगा यहाँ से, वहां से रशिया घुसेगा, चाइना खुद नहीं घुसेगा पर दूसरों को घुसवा घुसवा के मरवाएगा बिना बात के। पूरी दुनिया पे ईयू पे खतरा आ जाएगा, यूएस पे खतरा आएगा। ज़्यादातर इंडिया का बिजनेस कहाँ से हो रहा है? यहीं पे साउथ ईस्ट में यूएई वगैरह, सऊदी अरेबिया, इनसे बहुत बिजनेस कर रहा है, इसराइल से बहुत बिजनेस, यूएस, यूरोपियन यूनियन, चाइना से इंडिया का बिजनेस है, बट वो सिर्फ इंपोर्ट का, एक्सपोर्ट का नहीं है, ये याद रखिएगा। चाइना और रशिया चुपचाप बैठ जाएंगे और इंडिया के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएंगी, और साथ में TATA POWER जैसे स्टॉक के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट आएंगे जितने कोविड में भी नहीं हुई थी। और साथ में निफ्टी फिफ्टी आप याद रखिएगा, हर एक मार्केट का इंडेक्स उतनी तेजी से गिरेगा जितनी तेजी से कुछ और गिर सकता है, तो याद रखिएगा बहुत बड़ी गिरावट हो सकती है। तो इस पे सिचुएशन में नजर, पैनिक मत फैलाइए, बट इस सिचुएशन पे नजर रखिए कि युद्ध में कौन इन्वॉल्व हो रहा है।